Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं new special education teacher recruitment 2024 के बारे में। एक नई भर्ती का नोटिफिकेशन आया है जो कि Special Education Teacher के साथ साथ अन्य भी काफ़ी सारी पोस्ट के ऊपर है। तो आप जिस जिस भी सब्जेक्ट में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफ़िल करते हैं तो आप उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसमें परमानेंट टीचर की वैकेंसी है, साथ में पार्ट टाइम टीचर की भी वैकेंसीज हैं। तो आप जिस भी वैकेंसी के लिए कंफर्टेबल हैं तो उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको पार्ट टाइम काम करना है तो पार्ट टाइम भी आप आवेदन कर सकते हैं। और अगर हम बात करें कि Special Education Teacher की, उसके लिए अगर आपने डिप्लोमा किया है या बीएड की है तो Special Education में तो आप दोनों ही एलिजिबल हैं। और इसमें इंटरव्यू के आधार पे आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। तो आगे देखेंगे हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन कि उसमें क्या-क्या कहा गया है, तो उसी के बाद फिर बात करेंगे सभी पॉइंट्स पे। तो चलिए देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन। एक बार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपने सभी साथियों के साथ भी शेयर कर दें जो भी Special Education की फील्ड से संबंधित हैं। तो आप ये देख रहे हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि आया है दिल्ली पुलिस पब्लिक स्कूल की तरफ से। तो ये आप देख रहे हो सफदरजंग एनक्लेव ब्रांच की तरफ से आया है ये। और इसमें आप अगर देखोगे तो काफ़ी सारी इन्होंने वैकेंसीज़ के नोटिफिकेशन निकाले हैं। तो जैसे कि पोस्ट वाइज इन्होंने एडवर्टीजमेंट पब्लिश किया है, बट हम यहाँ पे बात कर रहे हैं Special Educator की। तो आप देखोगे यहाँ पे इन्होंने Special Educator का भी मेंशन किया है जो कि परमानेंट टीचर की वैकेंसीज में है। ये पार्ट टाइम में नहीं है, ये फुल टाइम में है। और आप नीचे देखोगे तो नीचे ये इन्होंने पार्ट टाइम के लिए भी अलग से एडवर्टीजमेंट दी है। तो आप जिस भी सब्जेक्ट में या जिस भी स्तर पर काम करना चाहते हैं तो अपने हिसाब से आप आवेदन कर सकते हैं। बाकी Special Educator के लिए इन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ मेंशन नहीं किया है और ना ही पोस्ट पे मेंशन किया है कि वो PRT है या TGT। तो इसलिए आपने चाहे डिप्लोमा किया हो या आपने बीएड की हो तो दोनों ही यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में इन्होंने स्पेशलाइजेशन भी मेंशन नहीं किया है, तो आपने चाहे जिस भी स्पेशलाइजेशन में डिप्लोमा या डिग्री की है तो आप आवेदन ज़रूर करें।
इसके बाद अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आप देखोगे ये एनपीएल किंग्सवे कैंप ब्रांच की तरफ से आया है। तो यहाँ पे भी आप देखोगे specialeducator की रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन इन्होंने दिया हुआ है, पोस्ट मेंशन की हुई है। उसके अलावा भी आप काफ़ी सारी पोस्ट देख रहे हो, तो आप अगर किसी दूसरी पोस्ट के लिए भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफ़िल करते हैं तो आप उसमें भी आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे भी फुल टाइम के लिए है specialeducator. उसके अलावा भी आप देख रहे हो कि पार्ट टाइम के लिए भी बहुत सारी वैकेंसीज के नोटिफिकेशन है। तो इसके बाद अगर हम बात करें थर्ड, आप देख रहे हो वजीराबाद डीपीए ब्रांच की तरफ से आया है। तो यहाँ पे भी इन्होंने फुल टाइम में specialeducator की रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन डाला है और पार्ट टाइम में भी बहुत सारी वैकेंसीज हैं। तो अगर आप देखोगे नीचे qualification as per DOE norms, तो इन्होंने DOE नॉर्म्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्वालिफिकेशन बोला है, बट पोस्ट के आगे मेंशन नहीं है कि वो PRT है या TGT, तो इसलिए डिप्लोमा और बीएड दोनों ही अगर आपने, आप में से किसी ने भी एक भी किया है दोनों में से, तो आप आवेदन ज़रूर करें। आवेदन के लिए इन्होंने बोला कि अप्लाई विद इन टेन डेज, तो जब ये आपका ये नोटिफिकेशन पब्लिश हुआ है तो उसके दस दिन के अंदर ही आपको अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट करना है और एप्लीकेशन फॉर्म आपको वर्किंग डेज के अंदर ही सबमिट करना, जो कि इन्होंने टाइमिंग बताई है साढ़े दस से डेढ़ के बीच में, और साथ में आपको सौ रुपये की पेमेंट भी सबमिट करनी है। तो आप जैसे ही मतलब जिस भी ब्रांच में आप जो फॉर्म सबमिट करना चाहते हो तो उस स्कूल में जाके आप स्कूल से ही आपको सौ रुपये का फॉर्म मिलेगा, तो आप वहाँ से सौ रुपये का फॉर्म लेके और वहीं पे फॉर्म अप्लाई जो फिल करके कंप्लीट और उसके साथ साथ सभी रिलेटेड डॉक्यूमेंट लगा के वहीं पे सबमिट करवा सकते हैं। इन्होंने बोला कि ऑनलाइन जो ये शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही कॉल करेंगे इंटरव्यू के लिए और उसके बाद फिर आपका इंटरव्यू होगा। तो इंटरव्यू बेस की ये वैकेंसीज हैं और आप ऑनलाइन भी अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऑनलाइन डाउनलोड करके आप घर से ही फिल करके लेके जा सकते हैं। फिर वहाँ पे जाके आपको पेमेंट सौ रुपये सबमिट करवानी है अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। तो तीन जो ब्रांच है दिल्ली पुलिस पब्लिक स्कूल की, तो तीनों तीन ब्रांच से specialeducator की रिक्रूटमेंट के नोटिफिकेशन आए हैं। तीनों में से जो भी जहाँ पे भी आप काम करने के लिए कंफर्टेबल हो उसी ब्रांच में जाके आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करवा सकते हो। यहाँ पे इन्होंने कहीं पे भी डेट मेंशन नहीं की है कि ये एडवर्टीजमेंट पब्लिश कब हुआ था, तो इसलिए आप एक बार जब भी आप फॉर्म अप्लाई करने जाएं तो उससे पहले एक बार कॉल ज़रूर कर लें इनको और इनसे पूछ लें, क्योंकि मुझे आज मिला है ये एडवर्टीजमेंट, तो शायद ये पब्लिश पहले ही हो चुका होगा, तो इसलिए पहले पता कर लें कि 10 दिन में अभी कितना समय बचा हुआ है, तो उसी हिसाब से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करवाने जाएं। और उसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हो इन्होंने इंस्ट्रक्शन में बोला है कि आपको सभी जो भी क्राइटेरिया है वो फुलफ़िल करना है एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने से पहले। तो अगर आप फुलफ़िल करते हो तो ही आप अप्लाई कीजिएगा। और अप्लाई करने के लिए आपको काउंटर पे, स्कूल के जो काउंटर है वहाँ पे आपको सौ रुपये की फ़ीस सबमिट करवानी है। और आप ऑनलाइन भी अपना एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और ऑफलाइन भी आप स्कूल में जाके भी ले सकते हैं। इसके अलावा इन्होंने बोला कि अगर आप कोई पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका जो फॉर्म है वो कंसीडर नहीं किया जाएगा। अगर आप पेमेंट करेंगे तभी आपका फॉर्म कंसीडर किया जाएगा। और एप्लीकेशन फॉर्म को ड्यूली साइन करना है, सभी डॉक्यूमेंट आपको अटैच करने हैं, उनको भी सेल्फ अटेस्ट करना है और उसके बाद ही आपको स्कूल में सबमिट करवाना है। अगर आप कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं तो आपका जो फॉर्म है वो कैंसिल कर दिया जाएगा और आपके अगेंस्ट एक्शन लिया जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने अपने नंबर मेंशन किए हैं, तो ये मैंने इसीलिए यहाँ पे आपको ये इंस्ट्रक्शन बताए हैं कि आप इन नंबर पे कॉल करके पहले पूछ लें और उसके बाद ही आप वहाँ पे फॉर्म सबमिट करवाने जाएं। इनसे पहले बात कर लें कि ये एडवर्टीजमेंट कब पब्लिश हुआ था और कितने दिन बचे हुए हैं अभी भी फॉर्म सबमिट करवाने के लिए, क्योंकि साइट पे ऐसा कुछ मेंशन नहीं है कहीं पे भी डेट, तो इसलिए बात करके उसके बाद ही अपना फॉर्म सबमिट करवाने जाएं। और इसके अलावा इन्होंने बोला कि किसी भी कैंडिडेट को रिज-, जो रिजेक्ट और एक्सेप्ट करने का, तो ये राइट्स अपने पास रखते हैं, उसके लिए आप इन पे कोई भी केस नहीं कर सकते, तो फाइनल डिसीजन इनका खुद का ही होगा। और आप ये देख सकते हो ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है इनका, तो इसमें बेसिक डिटेल पूछी गई है। उसके बाद आपकी जो भी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है और एक्सपीरियंस की डिटेल पूछी गई है। तो उसके बाद आप देख सकते हो ये कुछ और बेसिक डिटेल हैं जो आपको फिल करके लेके जानी है। तो ये नोटिफिकेशन आया है दिल्ली पुलिस पब्लिक स्कूल की तरफ से, जो कि इनकी तीन अलग-अलग ब्रांचेज से आया हुआ है और तीनों ही ब्रांचेज में फुल टाइम के लिए परमानेंट स्पेशल एजुकेटर ये रख रहे हैं। तो जो भी साथी आवेदन करने के इच्छुक हैं वो एक बार जो हमने फ़ोन नंबर यहाँ पे आपको दिखाए हैं तो उस पर बात करके और जो भी अभी डेज बचे हुए हैं उसके अकॉर्डिंग ही फॉर्म सबमिट करवाने के लिए जाए।
उम्मीद है आप सभी को मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और अगर आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए वैल्यूएबल लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ में अपने सभी साथियों के साथ भी शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you.